ये देख लो, टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग आने वाला ये पहला Tractor है जिसको New Holland कंपनी इंडिया के अंदर डिलीवर करती है। कारों में देखा होगा सनरूफ, भैया ये देख लो, हमारा तो Tractor ही जैगुआर और बीएमडब्ल्यू है, मतलब खजाना ही खजाना, माल ही माल।
खजाना।
चलिए खोलते हैं इसका आर्मरेस्ट और दिखाते हैं इसका खजाना। तो ये देखिए दोस्तों उंगली, और ये देख लो, उंगली से मैंने इसकी क्लच दबा दी।
ये रही तो यहाँ
आप भारत के किसी Tractor की उंगली से क्लच दबा के दिखा देना, ये मेरा ओपन चैलेंज है, देख लो।
ठीक है।
नमस्कार दोस्तों, सत श्री अकाल, जय श्री राम। अभी तक आपने दोस्तों पूरे भारतवर्ष में 90 और 100 हॉर्स पावर तक के Tractor देखे होंगे, लेकिन आज की एक नई शानदार वीडियो में हम आपके लिए रिवील करने जा रहे हैं इंडिया में one of the most popular brand New Holland company की तरफ से आने वाला T6090 दो सौ हॉर्स पावर का Tractor. कितने? 200 एचपी का Tractor. सुनाई तो दे रहा है। दोस्तों मन में एक सवाल आता है कि 200 हॉर्स पावर का इंजन जो है बनता कहाँ होगा। आइए आपको दिखाते हैं इसमें जो इंजन लगाया जाता है वो बनता कहाँ है। तो दोस्तों ये इंडिया में नहीं बल्कि इंग्लैंड में बना हुआ इंजन है। और इसमें जो है यदि हम इंजन की बात करें तो फीएट पावर ट्रेन का जो है इंजन लगाया जाता है, जो कि पहले की समय एक रिलायबल कार कंपनी हुआ करती थी। साथ ही साथ दोस्तों इसके अंदर कूलेंट सिस्टम के लिए कंपनी ने ऐसे ऐसे रेडिएटरों का इस्तेमाल किया है जो कि मल्टीनेशनल लेवल की कंपनियां हैं और बेस्ट लीडिंग प्रोडक्ट है। और सबसे बड़ी बात करें दोस्तों, इस Tractor के ऑल ओवर इंजन की, टर्बो की, साथ में इसकी पूरी फिटिंग एंड फिनिश की। अल्टरनेटर की ही बात करें, 100 एम पी एल का जो है कंपनी आपको इस Tractor के अंदर अल्टरनेटर उपलब्ध करा के देती है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है कैबिन में चढ़ने के लिए 4 स्टेप बार मिल जाते हैं। यदि बात करें हम इसके पावर हाउस की, पावर कहाँ से जाती है, करंट कहाँ से जाता है, तो उसके लिए रखा है भैया यहाँ पर कंपनी ने बैटरा, बैटरी नहीं रखी, बैटरा एक बिग बैटरी जो है कंपनी आपको इसके अंदर प्रोवाइड कराती है। अब बात करें टायर वगैरह को लेके, तो यहाँ पर रेडियल टायर कंपनी जो है ऑफर करती है। अगला टायर आपको मिलता है चौदह नौ अट्ठाईस का देखने के लिए। और पिछले टायर की यदि हम बात करें, 42 इंच का जो है कंपनी आपको इसके अंदर रेडियल टायर उपलब्ध करा के देती है। और ये यदि हम बात करें तो सोच रहे होंगे ढाला पकड़ा दिया क्या भैया, 2 कुंटल का एक वेट लगा हुआ है और दोनों को मिला दिया जाए तो 4 कुंटल का वेट लेफ्ट और 4 कुंटल का वेट आपको इस Tractor के राइट की तरफ देखने के लिए मिल जाता है। उसी तरह से बढ़ते हुए क्रम में चलते हैं। फ्रंट बम्पर की यदि बात करें तो यहाँ पर 45 केजी का फ्रंट बम्पर लगा हुआ है और इसको यदि हम गिनें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 45 केजी की 14 प्लेट लगी हुई है। कैलकुलेट करके कितना वेट हुआ कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों आज की ये जो वीडियो है हम बना रहे हैं इंडिया के एक ऐसे किसान की जो कि आज किसानों के लिए गर्व की बात है। गिल ब्रदर्स एग्रीकल्चर फरीदकोट पंजाब के अंदर से हैं, जिनके पास न्यू हॉलैंड कंपनी का ये 200 हॉर्स पावर का Tractor है, जिनको इंडिया की नहीं बल्कि इंग्लैंड की leading brand company New Holland के द्वारा तैयार किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये मॉडल है न्यू हॉलैंड का T6090। अब चलते हैं इसकी कैबिन की तरफ। यहाँ पर यदि हम बात करें इसके पेट्रोलियम की या डीजल टैंक की, तो यहाँ पर जो है आपको 300 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने के लिए मिलती है। और साथ ही साथ इसका जो कैबिन है भैया, ऐसा कैबिन आपको मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू, जैगुआर जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियों भी में देखने के लिए नहीं मिलेगा, जैसा कैबिन इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है। आइए दोस्तों, इसका पूरा कैबिन हम आपको दिखाते हैं कि क्या कैसी चीज़ें जो है आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाती हैं। लेकिन उसके पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इतनी भरी गर्मी में आपके लिए इतनी वीडियो लाते हैं तो मोटिवेशनल के लिए, मोटिवेशन के लिए इतना तो कर ही सकते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों आगे की तरफ, बात करते हैं इसके पूरे इंफॉर्मेटम, पूरे डैशबोर्ड सिस्टम की। तो जैसे ही दोस्तों हम इसका स्टार्ट करते हैं स्विच, वैसे ही इसकी डैशबोर्ड में तरह-तरह की इंफॉर्मेशन सिस्टम देखने के लिए मिलते हैं। और साथ ही में यहाँ पर आप देख सकते हैं ड्राइवर के राइट तरफ इसका जो है डिस्प्ले पैनल सिस्टम लगा हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ बेलर लिखा हुआ आता है, बेलर। पीछे आप देख सकते हैं इसमें फंसा हुआ है बेलर, है ना, जिस कारण से इसकी डिस्प्ले भी में बेलर दिखा रहा है। मतलब जो एग्रीकल्चर इक्विपमेंट्स यहाँ फंसा रहेगा उसके हर एक छोटी से छोटी और बड़ी सी बड़ी जानकारी आपको इसके सिस्टम में, इसके एलईडी सिस्टम में मेंशन की जाएगी। उसमें क्या प्रॉब्लम है, कितना पावर कंजप्शन कर रहा है, किस नट में किस जगह कोई प्रॉब्लम या दिक्कत समस्या हो रही, वो आपको यहाँ देखने के लिए मिलेगी। ऊपर के इवेंट की बात करें, मैक्सिमम 180 वोल्ट की charging capacity, music system, AC control, event, fan system, साथ में हीटिंग और कूलिंग सिस्टम, यहाँ पर लाइट्स वगैरह का कंट्रोल, और यहाँ पर आपको म्यूजिक सिस्टम साउंड, और साथ में यहाँ पर प्रीमियम वुडन टच दिया गया है। अभी तक आपने ट्रैक्टरों में देखा होगा, क्या सोचने वाली बात है ना, अभी तक आपने कारों में देखा होगा सनरूफ। भैया ये देख लो, हमारा तो Tractor ही जैगुआर और बीएमडब्ल्यू है। और कार की यदि बात करें तो उसमें आती है टिल्ट स्टेयरिंग, टिल्ट स्टेयरिंग, लेकिन भैया टेलीस्कोपिक स्टेयरिंग आपने नहीं देखी होगी, ये देख लो।
टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग आने वाला ये पहला Tractor है जिसको New Holland कंपनी इंडिया के अंदर डिलीवर करती है। यदि पैडल वगैरह की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको मिलते हैं सस्पेंडेड टाइप पैडल, और ये रही उंगली, और ये देख लो उंगली से मैंने इसकी क्लच दबा दी। आप भारत के किसी Tractor की उंगली से क्लच दबा के दिखा देना, ये मेरा ओपन चैलेंज है, देख लो, ठीक है। इतनी शानदार और स्मूथ इसकी क्लच है। साथ ही साथ अब भैया यहाँ छुपा है जादू का खजाना। खजाना मतलब खजाना ही खजाना, माल ही माल। चलिए खोलते हैं इसका आर्मरेस्ट और दिखाते हैं इसका खजाना। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ निकलता है इसका खजाना, जिसके अंदर मिलते हैं आपको इस Tractor के पूरे हाइड्रोलिक्स कंट्रोल, जिससे आप इसकी लिफ्ट को हर तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। शॉर्ट में बता रहा हूं, लंबा करूंगा वीडियो बड़ी हो जाएगी। यहां पर बात करें, यहां पर आपको इसका लीवर मिलता है जो कि 9 पॉइंट एडजस्टमेंट के साथ में आता है। यहां पर आपको इसकी लिफ्ट्स के कंट्रोल मिल जाते हैं। यहां पर जो है आपको इसका मेन गियर लीवर मिलता है, जिससे आप इसके लीवर्स गियर्स को कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें यदि हम गियर की बात करें तो 19 फॉरवर्ड और 6 रिवर्स गियर स्पीड आपको इसमें देखने के लिए मिलेगी। साइड पैनल के यदि हम बात करें तो यहाँ पर आपको 4 डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व मिलते हैं, तो दो-दो डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व का लीवर, पीटीयू का सेपरेट क्लच और पीटीयू यदि कभी चोक हो जाता है कोई हमारा एग्रीकल्चर इक्विपमेंट्स तो उसमें झटका मारने के लिए स्विच। साथ ही साथ 540 नॉर्मल, 540 ई और 1000 आरपीएम वाला पीटीयू मिलेगा। लेफ्ट तरफ बात करें, सिगरेट विगरेट पीने का मन करे कभी तो यहाँ से बस ऐसे दबाना, सिगरेट जल के बाहर आएगी। मजा आ गया ना। चलो भैया इतना ज्यादा भी मजा नहीं लेना। हमारे comfort की बात करें, ये देखो सीट देखो कितनी शानदार सीट है। सीट की कीमत की यदि हम बात करें ना तो भारत में जितने की एफ जेड आती है उतनी की तो इसमें सीट ही बस रखी है भैया। चलिए बात करते हैं ड्राइवर सीट की। तो यहाँ पर बैठी है भैया स्प्लेंडर बजट वाली सीट, जो कि साइड वाले पैसेंजर को दी जाती है। यहाँ पर यदि हम बात करें स्टीयरिंग के ऑल ओवर सिस्टम की, तो यहाँ पर सुपर सटल गियर मिलता है। आसान सी भाषा में समझाएंगे, है ना। यहाँ पर लाइट्स का कंट्रोल, वाइपर का control, buzzer light, all over कारों वाले फीचर्स मिलेंगे। कभी-कभी गर्मी के दिनों में बहुत तेज धूप लगती है, 45 डिग्री टेम्परेचर है, तो ये लीजिए कार वाली चीज यहाँ पर मिलेगी। इसको जस्ट नीचे करना, धूप भैया गायब। चलिए आते हैं बाहर की तरफ और बात करते हैं और भी ज्यादा फीचर्स की। उससे पहले भैया अभी तक वीडियो लाइक नहीं की तो कर दो यार, मजा तो आने ही वाला है। एक और बात बोलूं, ये जो है ना, ये जो ब्रांड नेम है गिल ब्रदर्स एग्रीकल्चर, इनका ऑफिशियल खुद का इंस्टाग्राम पेज भी है और खुद का इनका ऑफिशियल यूट्यूब चैनल भी है, जहां पर आप समय-समय पर इनके हर एक 35 हॉर्स पावर से लेके 200 हॉर्स पावर तक के ट्रैक्टर्स का कलेक्शन और संयंत्रों का कलेक्शन देख सकते हैं। यार आपने फ्रंट का वेट तो बताया ही नहीं, मजा सा नहीं आ रहा, कमेंट कर दो तो बात बने। खैर चलते हैं पीछे और देते हैं एक मौका और आपको। दोस्तों इसके यदि हम साइलेंसर की बात करें ना, तो इतना मोटा साइलेंसर भारत के ट्रैक्टरों में नहीं होता। टायरों भी में इतना मोटा साइज नहीं लगता जितना इतना मोटा इसमें साइलेंसर लगा हुआ है। लाइट्स वगैरह का बेहतर तरीके से perfect combination, side mirror placing position मिल जाएगी। थोड़े से चलते हैं पीछे की तरफ, वीडियो को जल्दी खत्म करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर जो लिफ्ट लगी है, इतनी शानदार सेंसिंग वाली लिफ्ट लगी हुई है, जिसमें एक केजी के भी वजन का इफेक्ट आपको वहां पता चल जाएगा कि ट्रैक्टर में किस तरह से पड़ रहा है। साथ ही साथ ये जो लिफ्ट कैपेसिटी है, इसकी तो बात ही मत करो, साढ़े आठ हजार किलोग्राम क्षमता वाली लगभग इसमें लिफ्ट कैपेसिटी लगी हुई है। टॉपलिंग लिंकिंग की पॉइंट की बात करें, हाइड्रोलिक टेलीस्कोपिक वाली जो है आपको इसमें टॉपलिंग मिलेगी। एलईडी लाइट जैसी कनेक्टिविटी के लिए सेपरेट सॉकेट वायर मिलेगी, चार डिस्ट्रीब्यूटर बल्ब, और यदि आप इसकी लिफ्ट को एनहेंस करना चाहते हैं तो अपनी आवश्यकता अनुसार लिफ्ट को एनहेंस कर सकते हैं। साथ ही में डिस्ट्रीब्यूटर बल्ब को भी जो है आप इसमें एनहेंस कर सकते हैं। अब भैया बात आती है इसमें पीडीयू हॉर्स पावर की। इसके अंदर मिलती है आपको 125 हॉर्स पावर की पीडीयू स्पीड, जिसमें आपको शानदार परफॉर्मेंस मिलेगी। उसका प्रूफ क्या है ये देख लो भैया, न्यू हॉलैंड इंडिया की लीडिंग ब्रांड कंपनी का जो है इसमें बिग बेलर 890 प्लस स्क्वायर रोलर बनाने वाली जो है मशीन फंसी हुई है। और जब ये इसको ऑपरेट कर सकती है तो बाकी कृषि के इक्विपमेंट्स की भैया औकात ही क्या है। चलिए आइए ले चलते हैं पीछे की तरफ। यहाँ पर टेलीस्कोपिक लगा हुआ है इसको एडजस्ट करने के लिए। ग्रीसिंग पॉइंट्स कंपनी ने प्रॉपर दिए हुए हैं जिससे इसमें ग्रीसिंग वगैरह दे सकते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर बॉल भी दिए हुए हैं जिससे आप आगे पीछे से इसको लिफ्ट को जो है कंट्रोल कर सकते हैं, जिससे आपका स्क्वायर रोलर बाहर आने वाला है। और सबसे शानदार फीचर्स, जब आप इसके ट्रैक्टर की टर्निंग करेंगे तो ट्रैक्टर तो मुड़ जाएगा, लेकिन बेलर की भी दिक्कत होगी, तो यहाँ पर बेलर भी में आपको टेलीस्कोपिक टर्निंग पॉइंट मिलते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ले चलते हैं फ्रंट की तरफ और एक और शानदार फीचर्स बताते हैं। अब भैया यहाँ पर हम खड़े हैं और इसकी करना है हमको लिफ्ट की कंट्रोलिंग, तो उसके लिए लगे हुए हैं ये दो बटन्स जिससे आप इसकी लिफ्ट कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों एक छोटी सी जानकारी जो आपके लिए काफ़ी अच्छी हो सकती है, वो आप ज़रूर सुन लेना। उससे पहले वीडियो बंद करना, नहीं तो आपको एक बड़े नुकसान का भी सामना करना पड़ सकता है। वो भैया क्या? ये है भैया New Holland T6090, यानी कि 200 एचपी का Tractor. हमने अभी तक जो वीडियो बनाई थी वो बनाई थी अधिकतम 75 हॉर्स पावर तक के ट्रैक्टरों की, जिसमें मिलती थी लगभग 300 मीटर तक की टॉर्क, लेकिन इसके अंदर 780 से लेके लगभग 1600 न्यूटन मीटर तक की टॉर्क देखने के लिए मिलती है। इसलिए भैया ये तो हो गई बहुत बड़ी बात। इसके बारे में हमें और डीपली जानकारी नहीं है, और डीपली जानकारी यदि हम देंगे भी तो ये वीडियो चार घंटे की बन जाएगी, जैसे आप चार मिनट भी देखना पसंद नहीं करेंगे। तो दोस्तों जो जानकारी मिली उससे खुश रहिए और मज़े करिए ज़िंदगी में, और लीजिए ज़िंदगी का मज़ा। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो तक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।